om namh sivaya दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप भी अपनी मनोकामना पूर्ण करना चाहते हैं तो सावन में यह उपाय ज़रूर ज़रूर अपनाएं, इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। पहला है आपका दुर्घटना से बचने के लिए। सावन के महीने में किसी प्रकार के संकट और दुर्घटना से बचने के लिए रोजाना बैल को हरा चारा खिलाएं और गाय को गुड़ के साथ रोटी दें। इससे आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा और परिवार में खुशियां ही खुशियां आएगी।
अगला उपाय है आपका सौभाग्य की प्राप्ति के लिए। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी भी सुख और सौभाग्य की कमी ना हो तो सावन के महीने में रोजाना 21 बेलपत्र पर चंदन से om namh sivaya मंत्र लिखकर उसे शिवलिंग पर चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी के प्रवेश के साथ परिवार में खुशियां ही खुशियां आएगी। अगला है आपका सावन के महीने में स्नान करने के बाद शिव जी की पूजा करें और उसके साथ पूरे घर में गौमूत्र का छिड़काव करें। ऐसा रोजाना करें और साथ में धूप भी करें। ऐसा करने से आपके घर में सभी प्रकार की बुरी शक्तियाँ चली जाती है और हर संकट से आपकी रक्षा हो जाती है।
अगला है, अगर आपकी कोई इच्छा है जो काफ़ी समय से अधूरी है तो इसके लिए सावन के महीने में आसान सा उपाय कर सकते हैं। आपको करना क्या है दोस्तों, रोजाना सूर्यदेव से पूर्व उठे और नहाने के पश्चात जल में काले तिल डालकर शिव जी का जलाभिषेक करें। ऐसा करते समय रोजाना ओम नमो मंत्र का जाप करते रहें। ऐसा करने से आपकी अधूरी इच्छाएं पूर्ण हो जाएगी।
अगला उपाय है आर्थिक संकट को दूर करने के लिए पूर्व दिशा में बैठकर सात कौड़ियाँ और एक छोटे शंख को मसूर की दाल पर स्थापित करें और मूंगे की माला से पांच माला ओम गण गणपति नमो मंत्र का जप करें। जप के पूरा होने के बाद सारी सामग्री को किसी अनजान स्थान पर जाकर जमीन में दबा दें। अगर आप भी अपनी अधूरी इच्छाओं को पूर्ण करना चाहते हैं तो सावन के पवित्र माह में यह उपाय जरूर जरूर अपनाएं। आप पे महादेव खुश हो जाएंगे और आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट ज़रूर ज़रूर करना। Thank you, bye bye.